हेलो फ्रेंड्स आप साथ कैसे हैं उमीद करते हूं आप सब ठेक होंगे तो आज मैं आपके लिए बहुत ही एक संदर सा हेर बैंड बनाने लेकर आई हूं बनाने का बच्चों को सर्दियों में आप उनकी ड्रेस के अकॉर्डिंग जैसे उनकी ड्रेस का कलर है वैसा आप हेर हेर बन कैसे बनेंगा तो उसके लिए यह देखिये फ्रेंड मैंने एक रवड बैन ले लिया है इस तरह का यह मेरा तो पुराना है फिलाल मुझे मिलनी रहा था कोई तो आप ऐसे नया हेर बन ले सकते हैं जिस कलर में आपने अपना हेर बनाना है आप उसी कलर का रवड ले लिएगा तो चलिए फ्रेंड हम शुरू करते हैं पहले हम चैन बनाएंगे यह देखिए यह फ्रेंड हम लोग 12 चैन बनाएंगे यह देखिए एक दो ती चार पांच छै साथ आठ इस तरह से रवड बैंड में से देखिए इस तरह से इस तरह से हम देखिए इस तरह से हमेंसे जोड देंगे यह देखे ऐसे इसे जोड देंगे तो यह देखे फिरंट इस तरह से हमने जोड लिया इसको और अब ध्यान से देखे इस तरह से हमने जोड लिया है और हम ऐसे देखे इस तरह से हम दो चैन लेंगे और फिर हम इसमें डबल क्रोशियर बनाएंगे इस तरह से यह देखे हम इस पूरे अपने इसमें गोल चकर में यह जो हमने बनाई है अपनी चैन का गोला बनाया है तो इसमें पूरे में हम लोग यह डबल क्रोशिय बनाएंगे इस तरह से देखे इस तरह से हम बनाएंगे इस गोले में हमारे जैसे हमने बारत चेन बनाई है तो इस गोले में हमारे 26, 27 या 28 के क्रीब यह हमारे डबल क्रोशिय बनेंगे तो मैं आपको बनाके दिखाते हूं तो यह देखे इस तरह से हमने गोला बना लिया है मेरे इस गोले में 27 डबल क्रोशिय डले हैं तो आप जैसे भी चेन बनाएं आप पहली बारी में 26, 27 जो भी आपके डलेंगे आप उसी साफ से आप यह सभी गोले इसी तरह से आप बनाएंगे तो चलिए फ्रेंड में आप हम लोग इस तरह से इसको यह देखे इवली चेन में डालके यहां पर हम इसको जोइंट करतेंगे इस तरह से यह देखे फ्रेंड में जोइंट हो गया हम यह आप आगे आपको दिखाती हूं यह देखे यह इस तरह से हमने इसे जोइंट करती है अब हम इसका धागा जो है अंदर की तरफ छोपा देंगे देखे इस तरह से यह निकालके ऐसे अंदर की तरफ एक दो में निकालके इसको छोपा देंगे धागे को ताकि यह हमारा कभी भी खुलेना इस तरह से बाकी धागे को हम इस तरह से कटिंग कर देंगे इस तरह से हमारा यह एक बन गया है अब हमें दूसरा कलर लगाएंगे इसमें एक तो वह देखिए तो यह देखिए फिर हम दूसरा कलर लगाएंगे उसको भी सेम हमने जैसे उसमें हमने बारा चेन बनाई थी तो इसमें भी हम लोग इसी तरह से बारा चेन बनाएंगे यह देखिए एक, दो, तीन, चार, पांक, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, यह देखिए यह हमारी बारा चेन बन गई है यह देखिए और आप हम क्या करेंगे यह देखिए फिरन अब कोशिश कीजिए कि जहां पर आपने ही जोइंट दिया है यही से आप इसको डालके इस वाले को यहां पर जोड़ेंगे तो यह आपका जो जोईंट है यह दिखेगा नहीं यह अंदर की तरफ आपका छुप जाएगा यह वाड़ा जोईंट जो है तो चलिए फ्रेंड हम इस तरह से इसको जोड़ेंगे जैसे हमने इसको भी जोड़ा था यह देखिए और अब हम तीन दो चेन बनाएंगे और यह देखिए इस तरह से हम फिर से इसके अंदर 27 डबल क्रोशिय बनाएंगे यह देखिए इसमें फ्रेंड आप जितने चाहो कलर लगा सकते हो जितने भी आपके पास बच्छी हो उने आप उनसे भी रंग प्यरंगा भी बना सकते हैं और अगर आपने बच्छी की ड्रेस के साथ मैच करके panas om तो ये color में भी बना सकते है जैसे आप चाहो वैसे आप बना सकते हैं तो चलिए friend मैं आपको ये बना के दिखाती हूँ तो यह सह बनाएंगे और इस तरह से इसमें आटैज करते जाएंगे जतना भी आपके रबाद बनाना है उसी हिसाफ से उसके आप सर के साथ नाप के भी बना सकते हैं थोड़ा सा उसमें छोटा रखियेगा क्या कि पीछ हमने यह रबरगान लगाना है तो इसके साथ थोड़ा सा स्ट्रेच हो के भी पूरा आजाता है उस हिसाब से आप ये गोले ये ये दो गोले ये तीन गोले आप कम भी रख सकते हैं तो चलिए फरंड में आपको दिखाती हूँ कि मैंने बना के रखा हुआ है तो वो कैसा बनेगा ये देखिए फरंड ये मैंने इस तरह से ये देखिए ये मैंने इस तरह से बना के रखा हुआ है ये देखिए और इस तरह से मैं इसमें ऐसे रख लगा के ये देखिए ये इस तरह से बनाया है तो अब मैं आपको इसको कैसे हम लोग जोइंट करेंगे ये देखिए कैसे ये जॉइंट होगा वो भी मैं अभी आपको दिखाती हूँ तो ये देखिए फ्रेंट हम इसमें भी 12 चेन लेंगे एक दो तीन, चार, पाँच चैर, साथ, आठ नो, दस ग्यारा, बारा तो ये देखिए ये हमारी 12 चेन हो गई है तो अब आप देखिए कि किस तरह से हम इसको जॉइंट करेंगे ये देखिए इस तरह से हम ये देखिए ये ऐसे बना हुआ है देखिए तो हम इसको एक बार इसको ऐसे सीधा कर लेंगे ताकि कोई भी इसमें गड़बर ना हो क्योंकि यह जितने भी हमने गोले बनाए हैं ये सारे गोले जो है सीधे होने चाहिए कोई भी गोला बीच में उल्टा नहीं होना चाहिए और इसमें बल भी नहीं होना चाहिए इस तरह से इनको सीरा कर लिया और अब देखिये इस तरह से ये देखिए ये हमने ऐसे ये देखिए ये हमारा इस तरह से हो गया अब देखिए फ्रेंडम क्या करेंगे ये देखिए ये इस तरह से हम इस से ये देखिए पहले हम इसमें डालेंगे और फिर हम इसमें इसको डालेंगे तो चलिए मैं दिखाती हूँ आपको इसमें भी डाल दिया और अब हम इसमें भी डाल देंगे तो यह देखिए यहां से हम लोग इसको यह देखिए इस तरह से दोनों के अंदर डाल देंगे यह रपड के अंदर भी डाल देंगे रपड म पहले हमने आपको दिखाया था कि इस तरह से हमने जॉइंट करना है तो मैं आपको दिखा देती हूं कि कैसे हम यह देखे इस तरह से यह जॉइंट हो जाएगा यह देखे और अब हम इसमें वैसे ही दो चेन बनाएंगे देखे और फिर से हम इसमें अपने जितने भी 27 डबल कर corazón बनाएंगे चलिए फ्रेंड में आपको बनाने के बाद है और दो इस तरह से देखिया हमारा रबाड वंवर इस से अब बना है और फ्रेंड अभी यह बना बागी है यह पूरा नहीं बना है यह देखिए मैंने आपको यह देखिए इस तरह से यह दोना तरफ से यह ज्ञाइट हो गया और यहां से ऐसे कि चाब पड़ेगा तो यह सर पे पूरा आजाएगा तो चलिए फ्रेंट आगे हम दिखाते हैं इसको कैसे हमने कम्प्लेट करना है तो यह देखिए फ्रेंट इस तरह से हम इसके साथ इसको ज्ञाइंट करेंगे इस तरह से हम इसे जोड़ेंगे और अब देखिए इसको हम दो बार ज्ञाइंट करेंगे देखिए इस तरह से और आगा हम इसमें ऐसे यह करेंगे और फिर देखिए फ्रेंट ध्यान से आगे हम कैसे करेंगे तो यह देखिए फ्रेंट हम इसमें इस तरह से यह डबल क्रोशियर करेंगे यह देखिए यह हमारी यहां से अभी स्टार्टिंग थी तो अब देखिए फ्रेंट हमने यहां पर आना है तो यहां पर अब देखिए कैसे करेंगे हम चेन करेंगे हैं यह देखे फ्रट कि यह हमने यहां पर चेन करी और आप हम यहां पर यहां पर डाल देगे यह देखिए हमने बीच में कितने छोड़ने हैं कि द्यानदेजिए ये दो तीन और ये चार चोथे में हम ऐसे डाल देंगे यह देखिए इस तर ऐसे हम लोग यह चार डबल क्रोशिय बनाएंगे अब फिर से हम लोग तीन चेन बनाएंगे और अब हम यह थो यहां से हम लोग एक दो तीन और यह चौत्य पर हम डालेंगे और यह साथ में हम यह नीचे वाला जो है इसका भी परण जो है हम इसका भी एक चेन साथ में लेंगे इस तर एसे यह देखिए ऐसे लेंगे और अब हम तीन और इसके अंदर डबल क्रोशिय बनाएंगे यह देखिए एक तो यह हमारा बनाएंगे हम यह देखिए इस तरह से बनाएंगे उसके बाद फिर से हम तीन चेंड लेंगे और फिर से हम यहां पे एक दो तीन और यह चार फिर हम लोग यह ऐसे डाल देएंगे यह देखिए तो यह देखिए फिर हम चार यहां पे डिबल क्रोशिय बनाएंगे और फिर से तीन चेंड लेंगे और फिर हम यहां से इसमें एक दो तीन चार और फिर यहां से डालेंगे और एक पॉइंट इसका हम यहां पे एक चेंड इसकी भी नीचे गालित की भी ले लेंगे साथ में तो यह देखिए फ्रेंट इसी तरह से हम इसका यहां पे यह किनारा जो है बनाएंगे तो मैं आपको पुरा बनाने के बाद दिखाते हूं तो यह देखिए फ्रेंट हमारा हेर्पेंट बनके त्यार हो गया है तो यह देखिए यह इस तरह से हमारा हेर्पेंट जो हो गया देखिए इस तरह से हम इसको जैसे भी आप पहनना चाहिए देखिए इस तरह से हमारा यह हमने दोनों तरफ से इस तरफ से भी दिखिए इस तरफ से इसको बनाया है इस तरफ से याद खतम करा और फिर इस तरफ से इसको बनाया है तो यह दोनों तरफ से इस तरह से ब गर देखिए इसका डेजाइन जो है यह बहुत ही रॉफसूरत इसका डेजाइन बनके आया है एक दम देखने में बहुत ही सुन्दर लगता है तो फरेंड, आप अपने बचे की ड्रेस के गॉर्णिंग अगर एक कलर का बनाना चाहिए तो एक कलर का बना सकते हैं, दो कलर का बना सकते हैं, जैसा भी आप चाहें बना सकते हैं, तो friend मेरी समझाने का तरीको, और बनाने का तरीको आपको अच्छा लगा हो, वीडियो अच्छी लगी हो, तो like और share कर लीजिये, और मेरे चेनल को subscribe भी कर दीजी, अगर आप मेरे चेनल पे पहली बार आए हैं, तो वैल आइकन भी दबा दीजिए ताकि आपको हर आने वाली नहीं वीडियो की नोटिफकेशन मिल सके तो चलिए फ्रेंड मिलते हैं एक नए डिजाइन लेके तब तक आप सब खुश रहें हसते रहें मुस्कुराते रहें